है।
आ, तेजस्वी का मतलब ये क्या कि गाली दें? यही तेजस्विता है क्या? संत ऐसा होता है क्या? एक संत बता दीजिए जो माँ बहन की गाली देता हो। अरे कमी कौन नहीं जानता yogi adityanath की कमी। yogi adityanath की कमी कहाँ तक छुपी हुई है? चैनलों पे उन्होंने क्या क्या किया, मंच पे उन्होंने कितने लोगों को क्या क्या किया। yogi adityanath का जो चरित्र है ना, वो संत का चरित्र आपको लगता है क्या? किसी तरफ से योगी जी खाली कपड़ा उनका संत का है, उनका जो लिफाफा है ना,
वो महंत है हम लोग के मंदिर, गोरखनाथ मंदिर।
महंत हैं। ये दुर्भाग्य है कि गोरखनाथ पीठ के महंत हैं।
आप राष्ट्रीय अध्यक्ष के अनुसार तो हर काम ही उन्होंने किया है।
अरे किया नहीं, किया नहीं, किया नहीं, हाँ किया नहीं, बिल्कुल किया नहीं है।
पूर्वांचल एक्सप्रेसवे का काम ले लें, विश्वनाथ धाम कॉरिडोर अभी उद्घाटन हुआ उसका काम ले लें,
क्या आपको नहीं लगता किया हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष जी ने?
तो इस सरकार ने कुछ नहीं किया।
क्या किया आप बताइए, एक काम बताइए। bhartiyajantaparty, आप मैं दावे के साथ कहता हूं, उत्तर मैं बता, आप बताइए उत्तर, मैं नहीं, आप तो नहीं, नहीं, किस गांव में
गाँव गाँव बता रहा हूँ, हम, हम बता रहे हैं, गाँव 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 में सड़कें बन गई, शौचालय मिल गई, लोगों को आवास मिल गया।
क्या? अच्छा, शौचालय पहले नहीं था क्या गांव में? क्या शौचालय नहीं था गांव में? और जो शौचालय बने हुए हैं, जाकर के देखिए, जो मोदी, मोदी जी के ड्रीम प्रोजेक्ट था शौचालय, सारे शौचालय में कंडे बड़े पड़े हैं। मैं दिखा दूं फोटो आपको। क्या उत्तर प्रदेश सरकार का एक काम बता दीजिए आप, मैं दावे के साथ कहता हूं, पांच साल में उत्तर प्रदेश सरकार बताने के लिए एक काम बता दे कि ये काम मैंने शुरू किया और ये काम मैंने पूरा कर दिया। ये काम दावे के साथ, चैलेंज के साथ, और आपको भी मैं चैलेंज कर रहा हूं, और आपके इस प्रतिष्ठित चैनल को देखने वाले लोग अगर देख रहे हैं तो उनको भी चैलेंज कर रहा हूं कि वह आकर के बता दें कि उत्तर प्रदेश सरकार ने ये काम शुरू किया और ये काम पूरा कर दिया। ये काम चैलेंज है, एक काम बता दे उत्तर प्रदेश सरकार का, एक काम, एक काम बता दे।
अच्छा, तमाम विकास आपको नहीं नजर आता। आपके, आपके पड़ोसी जिले की gorakhpur की बात करें, चि-, चिड़ियाघर, नौका विहार, एम्स, फर्टिलाइजर।
अरे बताएं ना, हाँ तो gorakhpur का एक चिड़ियाघर, चिड़ियाघर नौका विहार वो बनाया है। अरे आप, आप तो कम से कम सही बोले सर, चिड़ियाघर वो बनाए हैं, चिड़ियाघर उनका प्रोजेक्ट है। चिड़ियाघर की शुरुआत किसने किया था मालूम है? चिड़ियाघर की शुरुआत बहुजन samajwadi party के सरकार में हुई थी, चिड़ियाघर की शुरुआत। और हमारी सरकार ने, samajwadi party की सरकार ने कई सौ करोड़ रुपया दिया। और आज भी gorakhpur के चिड़ियाघर में जो शेर दहाड़ रहा ना, वो akhileshyadav जी का शेर है, वो सैफई का शेर है, वो दहाड़ रहा है और इंतजार कर रहा है कि इस, यह दहाड़ 2022 में बाबा के कानों तक जाएगा, जाएगा दहाड़। और जो
एक, एक अंतिम सवाल सुनील जी, 2017 के चुनाव में आपकी प्र-, प्रमुख भूमिका थी। आपने yogi adityanath को मुख्यमंत्री बनाने के लिए हर वो काम किया जो आप कर सकते थे। अब 2022 का विधानसभा चुनाव है, उस समय योगी के साथ थे, अब अखिलेश के साथ हैं। तो क्या ये माना जाए कि अब की अखिलेश को आप मुख्यमंत्री बनाने के लिए हर चीज़ कर गुजरेंगे?
उस समय झूठ के साथ था, आज सच के साथ हूँ, सच्चाई के साथ हूँ।
कितना गलत काम आप किए हैं।
बहुत गलत काम किया, प्रायश्चित तभी तो कर रहा हूँ, प्रायश्चित हो रहा, हम ही अकेले प्रायश्चित नहीं कर रहे हैं, बहुत लोग प्रायश्चित कर रहे हैं। प्रायश्चित कर रहा हूँ और उस समय झूठ के साथ था, अब सच्चाई के साथ हूँ। तय मानिए, जो भी भूमिका पार्टी हमें हमारी निर्धारित करेगी, उस भूमिका को सौ प्रतिशत ईमानदारी के साथ, निष्ठा के साथ, समर्पण के साथ पूरा करूंगा। और साइकिल लखनऊ में जाएगी और युवाओं, बेरोजगारों, नौजवानों, व्यापारियों, किसानों और मजदूरों का सपना उत्तर प्रदेश में साकार होगा और उत्तर प्रदेश की बागडोर akhileshyadav जी के हाथ में जाएगा।
एक ऐसे ही सवाल आपसे पूछ रहा हूँ कि चुनाव आते ही लोग आपसी मतलब टिप्पणी करना चालू कर देते हैं मंचों से। अब आप योगी के साथ नहीं हैं तो कहीं ना कहीं अब akhileshyadav के साथ हैं, तो आपसे कभी पूछा जाता होगा कि कुछ कमियां बताइए ताकि मंच से बोला जा सके। yogi adityanath के आप काफ़ी काफ़ी करीबी रहे हैं, बहुत कुछ जानते होंगे, तो शेयर कर दिया।
अरे कमी कौन नहीं जानता yogi adityanath की कमी। yogi adityanath की कमी कहाँ तक छुपी हुई है? चैनलों पे उन्होंने क्या क्या किया, मंच पे उन्होंने कितने लोगों को क्या क्या किया, और अपने जहाँ बैठते हैं उनका चेहरा देख करके आपको नहीं लगता कि इनकी कमी बताने की आवश्यकता है? किसको कमी नहीं मालूम है? क्या क्या लोग
ते, लोग कहते हैं संत हैं, तेजस्वी हैं, चेहरे माथे से चमक है।
आज तेजस्वी का मतलब ये क्या कि गाली दें? यही तेजस्विता है क्या? संत ऐसा होता है क्या? एक संत बता दीजिए जो माँ बहन की गाली देता हो, पूरे वर्ल्ड में एक संत बता दीजिए।
कहाँ माँ बहन की गाली कौन
आपने एन आई चैनल को देखा होगा ना, लाइट थोड़ी देर के लिए चली गई थी, और बाकी मैं तो बहुत करीब रहा हूँ और आप भी gorakhpur के हैं। कोई संत बताइए ना, संत का मतलब क्या होता है? संत जिसके जुबान से मोहब्बत टपके, जिसके मन में करुणा हो, जिसके दिल के अंदर दया हो। yogi adityanath की जबान से न करुणा टपकती है, न उनके मन में, उनके दिल में मोहब्बत है, न उनके मन में पवित्रता है। yogi adityanath बहुत ही आ, मतलब उसको कहा जाए तो yogi adityanath का जो चरित्र है ना, वो संत का चरित्र आपको लगता है क्या? किसी तरफ से योगी जी खाली कपड़ा उनका संत का है, उनका जो लिफाफा है ना,
वो महंत है हम लोग के मंदिर, गोरखनाथ मंदिर।
महंत हैं। ये दुर्भाग्य है कि गोरखनाथ पीठ के महंत हैं। क्या हमने योगी महंत अवैधनाथ को भी महंत देखा है जिसके सामने देश का प्रधानमंत्री घुटना टेक करके बैठता है? देखा मैंने अपने महंत को अवैधनाथ के रूप में, सुना हूं अपने महंत दिग्विजयनाथ के रूप में। मैंने सुना महंत अवैधनाथ के बारे में कि महंत अवैधनाथ हाउस में तब जाते थे जब चेयरपर्सन हाउस में प्रवेश कर जाते थे, और चेयरपर्सन के निकलने के पहले महंत अवैधनाथ निकल करके जाते थे। और हम लोग जब पूछते थे कि महंत जी आप ऐसा क्यों करते हैं, तो उन्होंने कहा कि मैं धर्म गुरु हूँ और धर्म गुरु किसी के सामने खड़ा होगा तो ये उसका अपमान नहीं होगा, उसके धर्म का अपमान होगा। आपने देखा नहीं गाजी वहाँ पे सुल्तानपुर में जब फोर सिक्स लेन का उद्घाटन कर रहे थे, मेगा शो किए थे, तो किसी के कार के पीछे कोई संत दौड़ रहा था, कपड़े से मैं पहचाना कोई संत।
वो तो, वो तो नहीं, नहीं, वो तो प्रोटोकॉल था प्रधानमंत्री अपने।
अरे कैसा प्रोटोकॉल?
कैसा प्रोटोकॉल, कहाँ का प्रोटोकॉल? आप धर्मगुरु हैं।
ऐसी बात करें वो।
मैंने वो क्या क्या जब अटल बिहारी वाजपेयी गोरखनाथ मंदिर आए थे और महंत अवैधनाथ के सामने घुटना टेक करके बैठे थे तो उस समय प्रधानमंत्री का प्रोटोकॉल नहीं था? आप धर्मगुरु मत बनो, आप नेता बनो ना, नेता बनो आप। क्यों आप उनको धर्मगुरु कहते हैं? क्यों आप उनको संत कहते हैं? क्यों आप उनको महंत कहते हैं? महंत का कोई प्रोटोकॉल नहीं है, हमारी भावनाओं का कोई प्रोटोकॉल नहीं है, हमारे हिंदुत्व का कोई प्रोटोकॉल नहीं है, हमारे धर्म का कोई प्रोटोकॉल नहीं है। या तो आप उनको धर्मगुरु कहना बंद कर दीजिए, या तो उनको संत कहना बंद कर दीजिए। एक मुख्यमंत्री के रूप में उनको मानिए, मुख्यमंत्री का प्रोटोकॉल, प्रधानमंत्री के सामने मुख्यमंत्री का प्रोटोकॉल हो सकता है, लेकिन हमारी भावना का किसी के साथ कोई प्रोटोकॉल नहीं है। हमारा धर्मगुरु पैदल दौड़े, वो धर्मगुरु कैसे हो सकता है? या तो आप धर्मगुरु मानना, मानने से उसको इनकार करिए, एक मुख्यमंत्री के रूप में वो आप वो प्रोटोकॉल तोड़े अपने धर्म का, अपनी भावनाओं का। हमारी भावनाएं हैं कि नहीं है? हमारी भावनाएं हैं कि नहीं है? हम आपने भी महंत कहा ना, एक महंत की गरिमा हमारे मन में है कि नहीं है? एक महंत के किसका सम्मान हमारे मन में है कि नहीं है? एक महंत की इज्जत हमारे मन में है कि नहीं है? और जिस तरह से वो साष्टांग खड़ा रहते हैं, ये yogi adityanath मुख्यमंत्री के रूप में खड़ा हो सकते हैं, धर्मगुरु के रूप में नहीं खड़ा हो सकते हैं। yogi adityanath को अब संत का चोला उतार देना चाहिए। नेता के रूप में वो, उनकी भूमिका बहुत शानदार है और एक नेता को इसी तरह होना चाहिए, तभी प्रधानमंत्री बनेंगे। ऐसे नहीं प्रधानमंत्री बनेंगे वो। वो मुख्यमंत्री तो बन गए, वो मुख्यमंत्री तो बन गए, वो चोला को अपने चोला को गिर को गिरवी रख करके मुख्यमंत्री बन गए। वो प्रधानमंत्री नहीं बनेंगे। प्रधानमंत्री ऐसी गाड़ी के पीछे दौड़ना पड़ेगा तब प्रधानमंत्री बनेंगे, और धर्मगुरु गाड़ी के पीछे दौड़ेगा। और आप जैसा व्यक्ति अगर संत कहेंगे, महंत कहेंगे, तो ये संत और महंत का अपमान होगा।